गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने गुजरात कॉन्फ्रेंस 2023 का उद्घाटन किया है। बीसीसीआई ने एसबीआई लाइफ को डोमेस्टिक और इंटरनेशनल सीजन के लिए ऑफिशियल पार्टनर चुना है। माता अमृतानंदमयी देवी को World Leader for Peace and Security Award 2023 से सम्मानित किया गया है। जुलाई 2023 फ्रांस ने पीएम मोदी को लीजन ऑफ ऑनर से सम्मानित किया। जून 2023 मिस्र में ऑर्डर ऑफ द नाइल सम्मान से सम्मानित किया गया। इटालियन रेसर मार्को बेजेची ने भारत का पहला indian ग्रां प्री 2023 का खिताब जीता है। ग्रीस देश के एपिरस माउंट पिंडोस पर स्थित जागोरोचोरियक को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। भारतीय सेना और संयुक्त राज्य अमेरिका की सेना 25 से 27 सितंबर 2023 तक नई दिल्ली में 35 देशों की सेनाओं के प्रमुखों और प्रतिनिधियों के तीन दिवसीय सम्मेलन तेरहवें आईपीएससी, सैंतालीसवें आईपीएमएस और नौवें एसईएलएफ की सह मेजबानी करेगी। हर साल सितंबर के चौथे रविवार के दिन बेटी दिवस डॉटर्स डे मनाया जाता है। इस साल 24 सितंबर रविवार के दिन राष्ट्रीय बेटी दिवस मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद लोगों को भ्रूण हत्या, बाल विवाह, दहेज प्रथा और पढ़ाई की आवश्यकता पर प्रकाश डालना और इससे जागरूक कराना है। भारतीय क्रिकेट टीम आईसीसी के तीनों फॉर्मेट में नंबर एक टीम बनी है। सितंबर की 25 तारीख को दुनिया भर में विश्व फार्मासिस्ट दिवस मनाया जाएगा और इस बार की थीम है, फार्मासिस्ट स्वास्थ्य प्रणालियों को मजबूत कर रहे हैं। फार्मासिस्ट बतौर चिकित्सा पेशेवर दवाओं की आपूर्ति करते हैं और मरीजों को उन्हें लेने के बारे में शिक्षित करते हैं। हाल ही में सिंगापुर विश्व की सबसे मुक्त अर्थव्यवस्था के रूप में हांगकांग देश से आगे निकल गया है।